एक दिन एक इंटरव्यू के लिए गया और इंटरव्यू बहुत खराब हुआ, और जिस बंदे ने इंटरव्यू लिया था उसका नाम है मिस्टर भाटी, अभी भी उसका चेहरा बहुत अच्छे से याद है। वो मुझे बोलता है, यार तुम लोग कहां कंप्लेन कंपीट करोगे पूना वालों से, मुंबई वालों से, दिल्ली वालों से, भूपेंद्र तुम लोगों में नहीं है वो बात, तुम लोग इधर ही रहोगे, तुम लोगों का कुछ नहीं हो सकता। ये बोला था उसने मेरे को, ऑलराइट। और जिस दिन उसने ये बोला था उसके पहले तक मैं भी कंप्लेन करता था कि मुझे इंग्लिश नहीं आती, मुझे ये नहीं आता, मेरे पास ये फैसिलिटी नहीं है, मेरे घर वालों के पास पैसा नहीं है, मेरे पापा की जॉब अच्छी नहीं है, मेरे पास वो नहीं है, ऐसा नहीं है, वैसा नहीं है, दोस्तों ने सपोर्ट नहीं किया, फैमिली ने सपोर्ट नहीं किया, इसने सपोर्ट नहीं किया, उसने सपोर्ट नहीं किया। कुछ इंग्लिश के अच्छे टीचर मिलते थे, उनसे जाके once in a while request भी करते थे कि मैम आप पढ़ाओगे क्या। वो एक क्लास लेते थे, दूसरी क्लास लेते थे, तीसरी क्लास के बाद इतना पैसा मांगते थे जितना कि हमारे पास देने की गुंजाइश नहीं थी। और इस तरह का प्रॉब्लम चल रहा था। मैं भी कंप्लेन्स में बिजी था, complain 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 complain. लेकिन एक दिन जब उस मिस्टर भाटी ने बोला दो हज़ार चार के बाद, दो हज़ार चार के आसपास, कि तेरा कुछ नहीं हो सकता भूपेंद्र, उस दिन मैंने कहा यार ये बोला तो कैसे बोला, ये ये बोला तो कैसे बोला, मेरे को ये देख के उस दिन समझ में आया यार अब तो इंग्लिश बोल के ही दिखाऊंगा, अब तो करके ही दिखाऊंगा। और उस दिन के बाद दोस्तों सिर्फ चालीस दिन का ट्रेनिंग हुआ मेरा, सॉरी सत्रह दिन का ट्रेनिंग हुआ और चालीस दिन का प्रैक्टिस हुआ। सत्रह दिन का ट्रेनिंग और चालीस दिन का प्रैक्टिस, एंड आज I can speak in English wherever, कहीं पे भी आप खड़ा करो, कहीं पे भी जाऊं मैं, और I have written a book in English and बहुत सारी चीजें। खैर ये सब कहां से शुरुआत हुआ? जिस दिन मैंने कहा I want to take charge. जब तक मैं फिंगर्स पॉइंट कर रहा था इधर इधर, इसमें प्रॉब्लम, इसमें प्रॉब्लम, इसमें प्रॉब्लम, ये मेरा कॉन्फिडेंस नहीं बढ़ने दे रहा, ये नहीं बढ़ने दे रहा, ये नहीं करने दे रहा, उस टाइम तक सब कुछ बेकार था। लेकिन जिस दिन I took the charge, I asked myself a question, Bhupendra अब करना क्या है बता, या तो इस भाटी की बात सच होनी है या तेरी बात सच होनी है, दोनों में से कौन सी बात में तेरे को ज्यादा मजा आएगा। मैंने कहा यार जिस दिन उसको समझ में आया ना कि उसने किस आदमी को बोला, उस दिन मुझे मजा आएगा, उस दिन मजा आएगा। एंड सच में दोस्तों उसके बाद से पीछे मुड़ के नहीं देखा।